कोरोना संक्रमन के इस बिकट संकट में हमारे मीडिया के मित्र, पत्रकार साथी, दिन और रात अपने कर्तब्विका निर्वा, पूरे समर्पन और निस्ठा के साथ कर रहे हैं। हमने ये देखा कि जन तक जानकारियां पहुँचाते पहुँचाते, अपने पत्रकारिता के धर्म का निर्वाह करते करते, कई हमारे पत्रकार साथी भी संक्रमित हुए और कुछ का दुखत स्वर्गबास भी हो गया। इस समय जरूरी है कि ऐसे सभी मित्रों का जो कोविट की बीमारी से संक्रमित होते हैं, उनका इलाज ठीक धंक से हो जाए। मद्र प्रदेश में अधिमान और गैर अधिमान ने पत्रकार सांथियों के पहले सही पत्रकार बीमा योजना के अंतरगत इलाज की लवस्ता है। पत्रकार कल्यान योजना में भी उनको सहायता दी जारी है। सासकी अस्पताल और अनुवंधित अस्पतालों में भी इलाज की सुविधा है। आज हम ये फैसला कर रहे हैं कि हमारे प्रदेश के प्रिंट, इलेक्ट्रोनिक, डिजिटल मीडिया के संपात की विभाग के सभी मीडिया कर्मी अधिमानी हो या गैर अधिमानी हो और उनके परिवार का यदि कोई भी सदस्य कोविट की बीमारी से पीडित होगा तो मध्धते सरकार उनको उनके हाल पे नहीं छोड़ेगी। उनका पूरा इलाज करवाया जाएगा ताकि वो अपने कर्तब का निर्वाह भी कर सकें और अगर कोविट से वो या परिवार का कोई सदस्य से पीडित होता है तो उनका बहतर इलाज किया जा सके। कर दो परिवाउ कर दो आल कर दो झाल